आज किस वीडियो समरी में आप जानेंगे कि कैसे आप अपने पब्लिक स्पीकिंग से जुड़े डर और चिंता को दूर कर सकते हैं इसके साथ ही आप ये भी जानेंगे कि पब्लिक स्पीकर भी एक इनसान होता हैं उससे भी गलतिया होती हैं उसे भी stage पर जा करके लोगों के सामने बोलने से डर लगता है लेकिन सबसे important बात यह है दोस्तों कि अगर आपके अंदर हिम्मत, confidence और public speaking सीखने का पका इरादा है तो आप practice और इस वीडियो समरी में बताई गई tips की help से एक successful public speaker बन सकते हैं तो अपने public speaker बनने की सुरुआत आज किस वीडियो को ध्यान से देख करके कीजिए क्योंकि अगर आप किसी को कुछ सिखाना चाहते हैं तो पहले आपको उसे खुद सीखना होगा एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों जल्दी से subscribe कीजिए एंड बैल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली हमारी न्यू वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके हम ऐसे यू वर्ल्ड फेमस बुक्स की समरी हर वीक आप सभी के लिए लेकर के आते हैं नमस्ते दोस्तों आप सभी का एक बार फीज से स्वागत है सेल्फ हेल्प बुक्स चैनल पर और आज किस वीडियो में हम आपके साथ सेर करने वाले हैं दी कुईक एंड इजी वेटो इफेक्टिव स्पिकिंग बुक की समरी को जिसके ओथर हैं दोस्तों डेल कारनेगी डेल कारनेगी एक फेमस राइटर और एक लेक्चरार थे दोस्तों उन्होंने पबलिक स्पीकिंग, सेल्समेंशी पो, सेल्फ इंप्रूव्मेंट और कम्यूकेशन स्किल्स के लिए कहीं सारे कोर्सिस त्यार किये थे वह डेल कारनेगी ट्रेनिंग के फाउंडर भी थे दोस्तों जिसके अभी 85 कंट्रीज के अंदर ब्रांचीज हैं और आज हम उन्ही की बेस्सेलिंग भूट दि क्विक एजी वेट इफेक्टिव स्पीकिंग से कुछ लेसंस आप लोगों के साथ सेध करने वाले हैं तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इस बूक के इंटूड़क्शन के बारे में आपको कैसा लगता है दोस्तों जब कोई किसी पार्टी में बोलने के लिए माइक्रोफोन आपकी तरफ करता है आप क्या करोगे जब कोई आपको एक्सपर्ट के सामने एक रिपोर्ट पेस करने को कहता है आप कैसे रियक्ट करेंगे अगर आपको किसी कौनफरेंस में एक स्पीज देने के लिए बुलाया जाए कुछ लोगों के लिए ऐसे मौके बहुत ही ज़्यादा एकसाइटिंग और रोमान्स से भरे होते हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें बोलने के ऐसे मौके और ज़्यादा मिले लेकिन कुछ लोग ऐसे मौकों पर घबराने और चिंतित होने लगते हैं अगर आप भी उस समय उनकंफरडेवल फील करते हैं जब स्टेज पर सबका ध्यान आपकी तरफ होता है तो यह बुक आपके लिए दोस्तों यह बुक आपको एक अच्छा पबलिक स्पीकर बने में आपकी हैल्प करेगी यह बुक दूसरी बुक की तरह बिलकुल भी नहीं है पबलिक स्पीकंग पर लिखी गई काफी किताबे टेकनिक्स पर फोकस करती हैं जैसे कि वोकल आर्टिकुलेशन लेकिन यह बुक इस बात पर फोकस करते हैं दोस्तों कि आप कैसे ओडियन्स का ध्यान अपनी और खीच सकते हैं यह बुक उन सक्सेसफुल लोगों की कहनी बताती हैं जिने पबलिक स्पीकंग में अपनी बात रखने से डर लगता था या फिर वो सर्माते थी लेकिन आप वो एक सक्सेसफुल स्पीकर हैं लोग आज उनकी बाते दोराते हैं और उनकी बातों ने कई लोगों की जिन्गी पर गहरा असर डाला है यह बुक आपको किसी और के जैसा बनने को नहीं कहती है यह बुक आपको अपने अंदर कोईफिडेंस, उमीद और एक पका इरादा पैदा करने में आपकी हेल्प करेगे इस बुक को पढ़ने के बाद आप अपने अंदर के डर और चिंता को दूर कर पाएंगे इस बुक की मदद से आप लोगों के बीच अराम से बोल पाएंगे तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे फ़र्स चैप्टर के बारे में जिसमें ओथर बेसिक स्किल्स हाशिल करने के बारे में बताते हैं अगर आपको लोगों के बीच बोलने में डर लगता है तो आप ये जरूर चाहेंगे कि इस दिर पर आप काबू पा ले और साइद ये भी चाहेंगे कि जीजक को दूर किया जाए आप चाहेंगे कि आप confident और शांत रहें आप ये जरूर चाहेंगे कि आपके विचार इस तरीके से बोले जाएं कि वो सामने वाले को असानी से समझ में आए तो आप अपनी बात को साफ साफ रख सकते हैं जिससे कि लोगों को आपका point of view समझने में आप मदद मिलेगी इसके लिए दोस्तों पहले आपको दूसरे लोगों के experience से सीखना चाहिए कोई भी जनम से public speaker नहीं होता यह एक skill है जिससे आपको master करना पड़ेगा इसमें perfect होने के लिए सालों लग जाते हैं दूसरा आपको हमेशा अपने goal को mind में set करना होगा आपको याद रखना होगा कि self confident होना और असरदार तरीके से लोगों के beast बोल पाने के क्या क्या फायदे हो सकते हैं आप ज़्यादा दोस्त बना सकते हैं दोस्तों और बहतर तरीके से अपने समाज की सेवा भी कर सकते हैं यहाँ तक कि आप अपने office में भी लोगों को influence कर पाएंगे यहाँ पता होना चाहिए कि अच्छी तरह से बोलना आपको leadership role के लिए भी त्यार करेगा और तीसरा एठान लीजे कि आप successful होंगे इससे आप positive तरीके से सोच पाएंगे और विस्वास कर पाएंगे कि आप लोगों के बीच ठीक से बोल सकते हैं और इसमें successful भी हो सकते हैं एक negative mindset से कुछ भी भला नहीं हो सकता और छो था आपको practice करने का कोई भी मोका नहीं छोड़ना चाहिए एक अच्छा speaker बनने के लिए सिर्फ public speaking के do's and don'ts को जाना काफी नहीं है यानि कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है सिर्फ ये जानना काफी नहीं है आपको लगतार practice भी करनी होगी अगर आप practice नहीं करतें तो आपको कभी भी पता नहीं चल पाएगा कि आप ने कितनी progress की है इस book के author डेल करनेगी को एक बार एक message मिला जिसे देख करके वो और हैरान थे यह message मारिया लाओ नाम के एक आदमी ने भेजा था दोस्तों उसने कारनेगी को बताया कि वह है उनसे अपनी एक speech के लिए training लेने New York आ रहा है जब वे New York में मिले तो लाजो ने उन्हें अपनी problem के बारे में बताया हवाना country club अपने founder का पचासवा जनम दिन मनाने वाला था लाजो को उस साम की main speech देनी है और founder को silver cup भेट करने के लिए बुलाया गया था लाजो एक attorney थे लेकिन उन्होंने अपनी जिन्दगी में कभी भी public के सामने speech नहीं दी थी आसल में वहल लोगों के 20 speech देने से बहुत ज़ादा डरते थे उन्हें लगता था कि खराब speech की वजह से लोग उनका और उनकी पतनी का मजाक बनाएंगे इससे साइद clients के बीच उनका समान भी कम हो जाएगा इसी वजह से वो New York आये थे और challenge ये था दोस्तों कि लाजो सिरफ तीन हफते न्यू योर्क में रुकने वाले थे और इसलिए उन्होंने हर रात तीन से चार बार कारनेगी के class में बोलने की practice की तीन हफतों के बाद लाजो ने country club में अपनी speech दी उनकी speech इतनी ज़्यादा शांदार थे कि उनके बारे में time magazine में एक report लिकी गई उन्होंने लाजो को silver tongue ओरेटर बताया यह दिखाता है दोस्तों कि कई लोगों को public speaking पसंद नहीं थी लेकिन अब वे एक successful public speaker है यह चमतकर आपके साथ भी हो सकता है दोस्तों अगर आपके अंदर भी public speaking सीखने का जज़बा है तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे next chapter के बारे में जिसमें author public speaking सीखने के लिए बताते हैं कि आपको अपने अंदर confidence पैदा करना पड़ेगा शिर्फ लोगों के बीच में नहीं बोल पाने के डर से आपने कितने मोके मिस कर दी है यह कुछ tips हैं दोस्तों जिनकी मदद से आप stage के डर को हरा सकते हैं इससे आपको कुछ ही हपतों में अपने अंदर confidence लाने में भी मदद मिलेगी इसके लिए पहले आपको कुछ चीजे जान लेनी चाहिए कि आप अकेले नहीं हैं जिने public speaking से डर लगता है बहुत सारे लोग यहां था कि professional speaker को भी कभी कभी stage पर जाने से डर लगता है आप public speaking से इसलिए डरते हैं क्योंकि आपको इसकी आदत नहीं है लगातार practice करने से आप इस दर को अपने अंदर से निकाल सकते हैं यह बिल्कुल पहली बार tennis खेलने या फिर कार चलाने सीखने जैसा ही है दोस्तु अगर आप practice नहीं करेंगे तो आप कभी भी यह सब अच्छे से नहीं सीख पाएंगे और दूसरा अच्छे से त्यारी करें कभी भी speech का एक स्विद्ध याद नहीं करें क्योंकि आप सबन को भूल सकते हैं जिसके कारण आप stage पर घबराज सकते हैं अपने खुद की सब्दों में बोले ताकि आप active और effective लगे ना कि एक robot हाला कि आप अपनी speech की पहले से outline त्यार कर सकते हैं इससे आप यह पका कर पाएंगे कि आपकी speech एक logical pattern follow करें और आपको दिये गए time में fit बैठ जाएं अपनी speech को अपने सब्दों में practice करें दोस्तों आप अपने दोस्तों के साथ भी इसकी practice कर सकते हैं ताकि आपको उनका feedback मिल सकें और तीसरा step दोस्तों success पाने के लिए positive म्रज़रिये को पनाएं अपने subject में अपना सब कुछ लगा दें और अपना person audience को दिखाएं अपने आपको शाबासे दे और बहतर करने के लिए अपने आपको encourage करें और आखिर में confident रहें बोलने से पहले दोस्तों आपको एकदम deep breath लेनी है और उसके बाद आपको एकदम सीधे खड़े रहना और अपनी audience से eye contact बनाए रखना है लोग सिरफ आपको सुनने आए है इसलिए stage को संभालें और उन्हें दिखा दे कि आप क्या क्या कर सकते हैं वेनस बुसनेल जो की equitable life assurance society के vice president थे दोस्तों कुछ साल पहले उन्हें पूरे अमेरिका से आए 2000 लोगों के बीच बोलने के लिए बुलाया गया था उन्होंने insurance industry में अपना career अभी शुरू ही किया था लेकिन उनकी काम्याबी के कारण उन्हें 20 मिट लंबी speech देने के लिए चुना गया बुसनेल ने इसे accept किया लेकिन उन्होंने गलती कर दी दोस्तों उन्होंने अपनी speech का एक सबत रट लिया और हर हाव भाव यानिकि expression को सीशे के सामने प्रैक्टिस कर लिया था जब वैद दिन आया बुसनेल स्टेज पर खड़े हुए थे लेकिन वे सब कुछ भूल गए उन्होंने एक कदम पीछे लिया और दोबार अपनी speech को सुरू करने की कोसिश की एक कहानी के लिए एक स्टेज सेट अप होना बहुत जुरूरी है दोस्तों स्टेज पर कोई भी रेलिंग नहीं थी और डिवार और स्टेज के पीछे बहुत ज़्यादा खाली जगया बची हुई थी बुसनेल स्टेज पर पीछे की तरफ जाते रहे और अपनी speech की कुछ लाइन्स को बार बार दुरहने लगे लेकिन जब चोथी बार उन्होंने अपना कदम पीछे लिया तो वो स्टेज से नीचे गिर गए और ओडियंस उन पर जोर जोर से हसने लगे और इन सब के बीच अच्छा यह हुआ दोस्तों कि ओडियंस को यह सब उनके एक एक्ट का हिस्सा लगने लगा बुषनेल को इतनी ज़्यादा सरमिंदगी महसूस हुई कि उन्होंने अपनी जोब छोड़ देने को चाहा लेकिन उनके सीनियर से उनका रेजिगनेशन एक्सेप्ट नहीं किया और उनके खोए विक ओडियंस को वापस लाने में उनकी मिनद की उस समय के बाद बुषनेल उस औरगनाईजेशन के सबसे अच्छे स्पीकर बन गए थे उन्होंने अपनी स्पीच को फिर कभी नहीं रटा तो चलिए दोस्तों इसी के साथ आगे हम बात करते हैं हमारे नेस चैप्टर के बारे में जिसके अंदर ओथर अच्छे और अस्तरदार तरीके से बोलने का आसान रास्ता बताते हैं क्या आपको कभी किसी को एक मुस्किल सब्जेक्ट बोलते हुए सुना है क्या आप उस स्पीच को समझ पाए थे जब वो बोल रहे होते हैं तो साइद उनका ध्यान इदर उदर चला जाता हुगा चाहे आप कितनी अच्छे क्यों नहों पबलिक स्पीकर होने में एक दोस्त भी है दोस्तों आपकी ओडियन्स आपको नहीं सुनेगी अगर आप बहुत मुस्किल सबद यूज करते हैं उनका ध्यान आप पर नहीं होगा अगर आप सिर्फ किसी बुक में लिखी हुई बातों को ही अपनी स्पीच में दुराएंगे आपको उस स्पीच में पनी बाते कहनी होंगे जिससे की ओडियन्स आप से जुड़ पाए तो पहले आप एक सांदार स्पीच कैसे दे सकते हैं पहली बात आपको सिर्फ उस पर बोलना चाहिए जिसकी आपको नूलिज हो आपकी स्पीच किसी ऐसे टोपिक पर हो सकती है जिसे आपने अच्छी तरह से स्टड़ी किया हो या आपके प्रोफेसर्ण के बारे में हो सकते हैं या आपकी जिन्गी की मुस्किलों और उनका आपने कैसे सामना किया इसके बारे में भी हो सकते हैं या आपकी होबी के बारे में भी हो सकते हैं या वैं आपके किसी unique experience के बारे में हो सकते हैं आपकी audience जानते हैं दोस्तों कि आपने इसे याद किया है या फिर आप दिल से बोल रहे हैं इन्ही सब बातों से फरक पड़ता है कि आपकी speech सुनने लाइक है या फिर नहीं और दूसरा अपने topic को ले करके excited रहें अपनी audience को अपना excitement दिखाएं positive रहे करके अपने topic के बारे में बात कीजिए इससे audience आपकी बातों पर ज़्यादा ध्यान देगी और आपको ज़्यादा सुनना चाहेगी तीसरा अपनी बात audience के साथ सेर करने के लिए उस्सुक रहें आपका excitement आपकी audience तक पहुचना चाहेए आपका ध्यान audience पर रखें ना की खुद पर अपनी बात ऐसे सब्दों में कहें जीने की वो असानी से समझ सकें डेल कारनेगी ने एक बार New York City बैंक के officers के लिए एक public speaking course और्गनाइज गया था ये officers बहुत ही busy रहते थे कहा गया दरसल वो इसके लिए त्यार नहीं थे और जल्दबाजी में वो अपने office के बाहर से Forbes magazine के कोपी खरीद करके ले आए और फिर वे class के लिए चल पड़े अपनी speech के लिए उन्हें मैगजीन के एक article को पढ़ा जिसका title था दोस्तों सफल होने के लिए आपके पास सिर्फ 10 साल है Jackson ने इस article के बारे में बात करने की कोशिस की लेकिन वो काम्याब नहीं हुए उनकी speech में कोई real message नहीं था यह उनकी body language और आवाज से बिलकुल साफ पता चल रहा था जब उन्होंने अपनी speech खतम की तो कारनेगी ने उन्हें बताया कि उनकी speech में उनका खुद का कुछ भी नहीं था लोग यह नहीं सुनना चाहते कि Forbes magazine के author ने क्या कहा लोग जैक्सन और उसकी सोच के बारे में जानना चाहते थे जैक्सन ने वह आर्टीकल फिर से पढ़ा उन्हें एहसास हुआ कि वह उस magazine में लिखी बातों से बिलकुछ सहमत नहीं थे इसलिए अब उन्होंने अपनी speech के लिए एक bank executive के तोर पर अपने experiences को याद किया अगले हफ़ते वह वापिस आयो और कलास से बाते कि अपने experiences सेर किये और कलास में लोगों ने उनकी बाते बड़े ध्यान से सुने यह साफ था दोस्तों कि उनकी दूसरी speech पहली speech से ज़्यादा सरदार थी इसी तरह से आप एक successful public speaker बन सकते हैं तो चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हमारे next chapter के बारे में जिसके अंदर author बोलने के अधिकार हासिल करने के बारे में बात करते हैं अगर आपको एक अच्छा speaker बनना है दोस्तों तो आपको पता होना चाहिए कि audience की दिल्चस्पी कैसे बनाए रखें आईए जानते हैं कुछ ऐसे तरीके जो इसके अंदर आपकी मदद कर सकते हैं इसके लिए पहला तरीका है दोस्तों अपनी speech के subject को limit रखें अपने topic को छोटा करके खासकर जब आपको limited time दिया गया हो उस पर बात करने के लिए क्या होगा अगर आप अपनी speech में दुनिया भर की बाते कहने लगे सायद आपकी audience उबासी लेने लगेगे एक topic पर focus करने से आपकी audience आपको बहतर तरीके से समझ पाएगी यह आपको एक logical pattern follow करने भी मदद करेगा दूसरा आपके पास reserve power होनी चाहिए research और study करके आप अपने topic के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी कठा कर सकते हैं इस तरीके से आप अपने विचारों को साफ साफ रख पाएँगे यह आपको audience में से पूछे जाने वाले सवालों के लिए भी त्यार कर सकता है दोस्तों तीसरा आपकी speech में ज़्यादा से ज़्यादा example और illustrations होने चाहिए अपने experiences को audience के साथ share करके अपनी बात को एक human test दें लोग आपके बारे में सुना पसंद करेंगे basic आप कोई भदी बात नहीं करें किसी का नाम यूज़ करके आप अपनी बात को personalize कर सकते हैं दोस्तों आप अपने example के मन में बनाए हुए नाम भी यूज़ कर सकते हैं इससे audience को यह समझने में help मिलेगी कि कि किसने क्या का और किसने क्या किया अगर आप और ज़्यादा कुछ हासल करना चाहते हैं तो आपने example में dialogue यूज़ करके उसे एक drama का रूप भी दे सकते हैं audience से बात चीत करके आप अपने talk को ज़्यादा realistic बना सकते हैं और चोथा मजबूत और ऐसे जाने पहचाने जाने वाले सब्दों का यूज़ करें जो आपके mind में picture बनाते हों अपनी audience के लिए एक realistic picture क्रियेट करें जैसे कि जब आप dog कहते हैं तो audience के mind में अलग अलग तरह के dogs आ सकते हैं पर जब आप बुल डोग या फिजर्मन सैफिट डोग बोलते हैं तो picture और भी ज़्यादा clear हो जाती है दोस्तों best selling book inside के author जोन गंथर mental hospital के बारे में एक article series पर काम कर रहे थे वे जिस भी institute में गए उन्होंने वहाँ चान बिन की और बहुत सी जानकारियां जुटाएं गंथर ने जानकारी के लिए अलग अलग sources यूज किये थे उन्होंने national और local government की report के साथ साथ private hospitals की statistics को भी सामिल किया था हालिकाया इस सबसे वे सिर्फ चार ही article लिख पाए ये एक अच्छी speech बनाने के लिए काफी था जो notebook उन्होंने अपनी research के दुराएं यूज किये थी उसका weight लग बग 20 pound रहा लेकिन जो article publish हुआ वे कुछ ही ओंस का था गंथर हमें बताते हैं कि सब कुछ सामिल करने की जिरूरत नहीं है सिर्फ जिरूरी points को लिखना चाहिए बिल्कुल वैसे ही जैसे एक public speech देते समय करते हैं बाखी सारे facts को आप अपनी reserve power की तरह है future use के लिए रख सकते हैं दोस्तों और इसके बाद दोस्तों author अपनी बात को कहने का तरीका हमें बताते हैं कि कैसे आप audience से connect करते हुए अपनी बात कह सकते हैं आपको कैसे पता चलेगा कि आप जो बोल रहे हैं उसे भी वैसा ही समझ रहे हैं सबसे पहले आपको जीजक के cell को तोड़ना होगा आपको हर उस बादा को हटाना होगा जो आपको सचाई से बोलने और आपके असल रूप को लोगों के सामने लाने से रोकती है जैसा बने आप में एक अलग बात है दोस्तों हमेशा याद रखे कि आपके जैसा कोई और नहीं है खुद की कदर करे और उन्हें दिखा दे कि आप कौन है और तीसरा अपनी ओडियंस से बात करे अपने मैसेज को अपने दिल और दिमाग से ओडियंस के दिल और दिमाग तक पहुँचाए यह समझ लें कि आप हर एक से बात करें वो सीधे और नैचुरली बात कीजिए चोथा आपको अपनी बात दिल से कहने चाहिए अगर आप अपने टोपी को ले करके पैसनेट है तो आपको लोगों के बीच इसके बारे में बात करने में कोई दिक्कत नहीं होगी याद रखे कि आपकी एनरजी और जो ओडियंस तक पहुँचना चाहिए आखरी बात अपनी आवाज को स्टोंग और फ्लेक्सिबल बनाए जैसे जैसे आप रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे आपकी परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा बहतर होती जाएगी आपकी आवाज की पीच वोल्यूम, स्पीड और वैरियेसन चेक करने के लिए आप अपना वीडियो या फिर ओडियर रिकोर्ड कर सकते हैं इसकी मदद से आप स्टेज पर जाने से पहले अपनी स्पीज अपने दोस्तों को सुना सकते हैं एक बार कारगिनारनेगी स्विस लैप्स के एक समर रिसोर्ट में गए थी वे उस होटल में रुके जाइंग लैंड के कुछ लेक्चरार हर हफ़ते होटल के गैस्ट उनके सबद कलियर नहीं थी और उन्होंने ओडियंस की तरफ देखा तक नहीं ऐसा लग रहा था कि मानवे उन्हें अंदेखा कर रही हो वह कभी अपने नोट्स को तो कभी जमीन को देख रही थी वे नय तो सिर्फ अपने टोपिक से बल्कि ओडियंस से भी कनेक्टिड नहीं लग रही थी ऐसा लग रहा था दोस्तों कि मानवे लोगों से नहीं बल्कि जमीन से बाते कर रही हैं अगर आपको एक अच्छा और असरदार पबलिक स्पीकर बनना है तो आपको ऐसा करने से बचना होगा हमेज़ अपनी बात को पूरे जोस और जुनून के साथ साथ कहें सबसे ज़्यादा जूरी बात है अपनी ओडियंस से कनेक्ट करना तो फाइलली दोस्तों बात करते हैं इस बुक के कनकुलूजन के बारे में इस बुक समरी में आपने सीखा कि कोई भी जनम से एक पबलिक स्पीकर नहीं होता प्रोफेसनल पबलिक स्पीकर को भी थोड़ा बहुत डर लगता है जब वो स्टेज पर जाते हैं सबसे ज़्यादा जो बात माइने रखती है वह है प्रैक्टिस करते रहना इसके साथ ही आपने ये भी सीखा कि स्पीज को देते टाइम अपना गोल माइन में रखना चाहिए पबलिक स्पीकिंग के फाइदे के बारे में सोचना और अपनी चिंतरों डर से छुटकारा पाना है पबलिक स्पीकिंग से आप ने दोस्त बना सकते हैं और अपने करियर को भैतर कर सकते हैं पोजिटी माइन्ट सेट के साथ सक्सेस को अपनी और खीचे अगर आप सोचेंगे कि आपकी स्पीच अच्छी जाएगी तो सच में ऐसा ही होगा इसके साथ या आपने ये भी सीखा कि कैसे आप अपनी स्पीच को समय से पहले त्यार कर सकते हैं अपनी स्पीच को एक-एक सबद याद करने की बजाए उसमें आप अपने एक्सपिरिंसिस को डाल सकते हैं अगर आप अपने speech करें के एक सब्द याद करेंगे, तो आप एक robot की तरह लगेंगे, इससे आप अपने सब्द भूल भी सकते हैं, हमेशा अपने दिल से बोलें और अपने आपको रोके नहीं, audience आपके emotion से आपको बहतर समझ पाएगी, एक अच्छे public speaker को confident दिखना और होना याद रखें कि लोग आपको देखने और सुनने आते हैं, stage को control करें ऐसा topic चुनिए, जिसको और लेकर के आप बहुत ज़्यादा passionate हों, इससे आपको audience के सवालों का जवाब देने में मुस्किल नहीं होगी, एक successful public speaker बनना एक process है, कोई सिर्फ एक दिन में एक सांदार speaker नही देखें, तो patience रखें दोस्तों और practice करते रहें, जब तक कि आप एक perfect public speaker नहीं बन जाते हैं, तो दोस्तों आज किस वीडियो summary में बस इतना ही, उमीद करते हैं कि आपको आज कि वीडियो summary पसंद आई होगी, तो दोस्तों मिलते हैं हमारी next वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी खुस रहें, खुसियां बाट रहें, we love you दोस्तों, जहें दोस्तों, जहें